तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से अपने पुराने हो चुके Antonov A N thirty two एयरक्राफ्टों को रिटायर करने के लिए एक बहुत ही मेगा टेंडर को जारी किया गया है और इस टेंडर को मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों का नाम दिया गया है। और दोस्तों, इस टेंडर के अंतर्गत इंडियन एयरफोर्स करीबन 60 से लेकर 80 के संख्या में ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता है। और दोस्तों, इस टेंडर को हासिल करने के लिए एक तरीके से कहा जा रहा है कि कई सारे बड़े बड़े कंपनियों के अंदर कॉम्पिटिशन चल रहा है, जिनमें एयरबस कंपनी की तरफ से जहां पे भारत के सामने A400M एयरक्राफ्टों का ऑफर रखा गया है, तो वहीं पे ब्राजील के embraer कंपनी के द्वारा भारत के सामने C390 मिलेनियम एयरक्राफ्टों का ऑफर रखा गया है। वहीं पे इसके अलावा अमेरिकी कंपनी लॉकहीड मार्टिन के द्वारा भी भारत के सामने अपने C-130J सुपर हरकुलिस एयरक्राफ्टों का ऑफर रखा गया। पर दोस्तों, अब जैसा खबर आ रहा है उससे तो अंदाजा यही लग रहा है कि शायद इन तीनों कंपनियों का ही सपना टूट जाए, क्योंकि रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि भारत की तरफ से इन एयरक्राफ्टों से अधिक इंटरेस्ट अब रशियन एयरक्राफ्टों को लेकर दिखाया जा रहा है। दोस्तों, असल में ये जो दावा है ये रशिया की तरफ से किया जा रहा है और रशिया का कहना है कि Il-76 एयरक्राफ्टों के जो अपग्रेडेड वर्जन है उसके पोटेंशियल कस्टमर अब भारत है, जिससे कि एक तरीके से अंदाजा लग रहा है कि रशिया फिर से एक बार भारत के हथियारों के मार्केट में अपने दबदबे को मजबूत करने के लिए प्रयास चला रहा है और जिस रशिया को भारत के मार्केट से दूर धकेलने के लिए वेस्टर्न देशों की तरफ से काम किया जा रहा है, वही रशिया अब वेस्टर्न देशों को भारत के मार्केट से दूर धकेल रहा है। बेसिकली दोस्तों, रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि कुछ दिन पहले ही जो दुबई में एयर शो आयोजित किया गया था, वहां पे रशिया के तरफ से Il-76 एयरक्राफ्टों के अपग्रेडेड वर्जनों को पहली बार की तरह दुनिया के सामने लाया गया। दोस्तों, ये जो अपग्रेडेड एयरक्राफ्ट है ये दिखने में तो पुराने Il-76 जैसा ही है, लेकिन इसे कई तरीके के नए इक्विपमेंटों के साथ जोड़ा गया है ताकि ये पुराने एयरक्राफ्टों में जो डिमेरिट्स था उसे दूर कर सके और नए जमाने के आवश्यकताओं को पूरा कर सके। इन एयरक्राफ्टों को Il-76 MD-90A कहा जाता है और ये एयरक्राफ्ट कुछ ही समय पहले रशिया की तरफ से तैयार किया गया था, लेकिन दुबई एयर शो के दरमियान पहली बार की तरह दुनिया के सामने इन एयरक्राफ्टों को लाया गया। और दोस्तों, ये जो एयरक्राफ्ट है ये सोवियत जमाने में डेवलप किया हुआ Il-76 एयरक्राफ्टों के जैसे ही हैवी एयरलिफ्टर का काम करेगा और cargo के साथ साथ ट्रूप्स को भी कैरी कर सकेगा। और एयरक्राफ्टों के अगर लुक्स को देखा जाए तो ये काफी हद तक सिमिलर भी है और पुराने Il-76 जैसे इन एयरक्राफ्टों के नोज सेक्शन के नीचे वाले हिस्से में ग्लास भी लगा हुआ है, जो कि एक अच्छा लुक्स भी देता है और एक नेगेटिव इंप्रेशन भी बनाता है कि ये जो एयरक्राफ्ट है ये पुराने Il-76 ही है। और दोस्तों, रशिया के अधिकारियों के द्वारा दुबई एयर शो के दरमियान ये भी कंफर्म किया गया है कि करंटली Il-76 एयरक्राफ्टों को इस्तेमाल किए जाने वाले कई सारे देशों के सामने रशिया की तरफ से नए अपग्रेडेड एयरक्राफ्टों का ऑफर रखा गया है, जिनमें भारत भी शामिल है। इवन आपके जानकारी के लिए बता दूं कि भारत तो Il-76 एयरक्राफ्टों को रिप्लेस भी करना चाहता है, लेकिन फिलहाल एक्सपोर्ट मार्केट में अगर देखा जाए तो Il-76 जैसे हैवी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट अवेलेबल नहीं है। और इसका मतलब यह है कि अगर किसी अन्य एयरक्राफ्टों के द्वारा भारत इन एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करता है तो शायद इन एयरक्राफ्टों के जैसे इतने अधिक पेलोड को कैरी करने का क्षमता उन नए एयरक्राफ्टों के पास ना हो। इंडियन एयरफोर्स के बेड़े को अगर देखा जाए तो टोटल 17 Il-76 एयरक्राफ्ट इंडिया के द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कि 80 के दशक के मध्य में खरीदा गया था। वहीं पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि इन प्लेटफॉर्म के बेस पे निर्माण किया हुआ कुछ और प्लेटफॉर्म्स का भी इस्तेमाल इंडियन एयरफोर्स की तरफ से किया जा रहा है, जिनमें Il-76 के फैल्कॉन एवैक्स एयरक्राफ्ट भी शामिल है और Il-78 जैसे मिड एयर रिफ्यूलिंग एयरक्राफ्ट भी शामिल है। और दोस्तों जो Il-76 इंडियन एयरफोर्स में है, इसे इंडियन एयरफोर्स के द्वारा साल 2035 तक संपूर्ण रूप से रिटायर्ड किया जाना है। और दोस्तों रशिया की तरफ से Il-76 एयरक्राफ्टों के इन अपग्रेडेड वर्जनों के एक एक्सपोर्ट ओरिएंटेड वर्जन भी बनाया गया है, जिसे Il-76 MD-90AE नाम दिया गया है, जिसे कि हाईली मॉडर्नाइज किया गया है। और दोस्तों ये नए एयरक्राफ्टों में केवल मात्र नए इंजन और ग्लास कॉकपिट ही नहीं जोड़ा गया है, बल्कि इसके विंग स्ट्रक्चर को भी इंप्रूव किया गया है, ताकि दोस्तों ये अधिक पेलोड को कैरी कर सके और लंबी दूरी तक उड़ान भर सके, जिससे कि ये बात भी साफ हो गया है कि पुराने एयरक्राफ्टों के मुकाबले में नए अपग्रेडेड एयरक्राफ्टों का जो रेंज है वो भी अधिक होगा। और दोस्तों रशिया के रोस्टेक कॉर्पोरेशन के सीईओ सर्गी चेमिजोव के तरफ से अपने एक बयान में बताया गया है कि ये जो नया एयरक्राफ्ट है इसे संपूर्ण रूप से मॉडर्न रिक्वायरमेंट को देखते हुए ही तैयार किया गया है, ताकि ये रशिया के भी रिक्वायरमेंटों को पूरा कर सके। हालांकि दोस्तों अगर वरिष्ठ अधिकारियों का बयान को देखें तो ये नए अपग्रेडेड एयरक्राफ्टों में जिन इंजनों का इस्तेमाल किया गया है वही इन एयरक्राफ्टों का सबसे बड़ा ताकत है। और ये नया इंजन है P S ninety A seventy six turbofan engine, जिसके सहारे इन एयरक्राफ्टों के टेक ऑफ और लैंडिंग को भी इंप्रूव किया गया है और एयरक्राफ्टों के जो क्रूजिंग परफॉर्मेंस है उससे शुरू करके पेलोड, लॉन्ग फ्लाइट रेंज और एफिशिएंसी को भी बढ़ाया गया है और इसके फ्यूल कंजम्पशन भी कम हुआ है। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि खाली इतना ही नहीं बल्कि एनवायरमेंटल जो रिक्वायरमेंट है वो भी इन एयरक्राफ्टों के इंजनों से पूरा हो रहा है, मतलब एक तरीके से नॉइज भी कम हो रहा है और हार्मफुल जो सब्सटेंस है वो भी इससे कम रिड्यूस होता है। पर दोस्तों अधिकारियों का सबसे बड़ा बयान ये है कि नए एयरक्राफ्टों को लेके भारत इंटरेस्टेड है और भारत शायद अपने पुराने Il-76 एयरक्राफ्टों को रिटायर करने के लिए ये नया Il-76 एयरक्राफ्टों को परचेस करे। लेकिन दोस्तों भारत की तरफ से अब तक ऐसे कोई बयान नहीं आया है। लेकिन अगर ये बात सही होता है तो ये फ्रांस, अमेरिका, ब्राजील जैसे देशों के लिए एक बहुत बड़ा झटका होगा, क्योंकि रिपोर्ट में दावा किया जा रहा था कि Il-76 एयरक्राफ्टों के रिप्लेसमेंट प्रोग्राम शायद मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के अंतर्गत ही पूरा किया जाए। लेकिन अगर Il-76 को अन्य एयरक्राफ्टों के द्वारा रिप्लेस किया जाता है तो मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों में शायद कम एयरक्राफ्टों को खरीदा जाए। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे Il-76 एयरक्राफ्टों को लेके एक बड़ा खबर आ रहा है, तो वहीं पे साथ ही साथ एयरबस कंपनी के C295 एयरक्राफ्टों को लेके भी एक बड़ा खबर आ रहा है। पर यह खबर इंडियन एयरफोर्स की तरफ से नहीं बल्कि इंडियन कोस्ट गार्ड और इंडियन नेवी की तरफ से आ रहा है। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इंडियन कोस्ट गार्ड और इंडियन नेवी मैरीटाइम सर्वेलेंस के आवश्यकताओं को देखते हुए 15 C295 एयरक्राफ्टों को खरीदेगा। वैसे तो दोस्तों ये खबर पहले ही बाहर आ चुका था कि इंडियन नेवी और इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से इन एयरक्राफ्टों को लेकर इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है और इंडियन कोस्ट गार्ड यहाँ पे छह तो वहीं पे इंडियन नेवी करीब करीब नौ सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों के बेस पे बनाए जाने वाले मेरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्टों को खरीद सकता है तो वहीं पे अब एक तरीके से इन संभावनाओं के ऊपर मोहर भी लग रहा है। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से ऑलरेडी सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों को परचेस किया जा चुका है और इंडियन एयरफोर्स को अपना पहला सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्ट मिल भी चुका है, जो बेसिकली स्पेन के एयरवेस फैसिलिटी से आया है। हालांकि इन एयरक्राफ्टों को भारत में भी बनाया जाएगा। दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स के द्वारा टोटल 56 ऐसे एयरक्राफ्टों को खरीदा गया है, जिनमें 16 एयरक्राफ्ट तो स्पेन के फैसिलिटी से बन के मिलेगा, जबकि 40 एयरक्राफ्टों को टाटा और एयरबस कंपनी के द्वारा भारत में ही निर्माण किया जाएगा। और दोस्तों, ये जो एडिशनल 15 कोस्ट गार्ड और नेवी के द्वारा खरीदा जाना है, शायद इन एयरक्राफ्टों को भी भारत में ही निर्माण किया जाए। और रिपोर्ट में दावा यह भी किया जा रहा है कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के सामने इन एडिशनल 15 एयरक्राफ्टों को लेकर एक प्रोक्योरमेंट रिक्वेस्ट भी रखा गया है, जिसे कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तरफ से एडवांस स्टेज में चर्चा भी किया जा रहा है। हालांकि जो 15 एयरक्राफ्ट है ये असल में इंडियन एयरफोर्स के जैसे ट्रांसपोर्ट रोल का नहीं होगा, बल्कि ये मेरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट होगा और इन एयरक्राफ्टों को मेरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्टों में सेंटर फॉर एयरबॉर्न रिसर्च की तरफ से कन्वर्ट किया जाएगा। अब दोस्तों, 56 सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों के साथ और अगर 15 एयरक्राफ्टों को जोड़ा जाता है तो टोटल एयरक्राफ्टों का संख्या अब 71 हो गया है, जो एक तरीके से इन एयरक्राफ्टों को मैन्युफैक्चर करने के लिए भारत में जो फैसिलिटी बनाया जा रहा है उन फैसिलिटी के भी पक्ष में होगा। दूसरी तरफ कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि शायद इतने कम संख्या के एयरक्राफ्टों के लिए भारत के द्वारा इतना बड़ा मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी नहीं बनाया गया है, बल्कि भारत का प्लान कुछ और ही है और शायद काफी बड़े मात्रा में इन एयरक्राफ्टों को भारत के लिए निर्माण किया जाए, जिनमें से पहले तो इन 40 एयरक्राफ्टों को बनाया जाएगा, लेकिन 40 एयरक्राफ्टों को निर्माण के दरमियान एडिशनल एयरक्राफ्टों को लेकर भी सोच विचार किया जाए, जो शायद इंडियन एयरफोर्स के एंटोनोव ए एन थर्टी टू जैसे एयरक्राफ्टों के रिप्लेसमेंट में भी एक प्रमुख भूमिका निभाए। हालांकि एंटोनोव ए एन थर्टी टू एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने के लिए मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों का भी टेंडर जारी किया गया है। हालांकि एंटोनोव ए एन थर्टी टू एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो ये लगभग उसी कैटेगरी का एयरक्राफ्ट है जिस कैटेगरी का ये सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्ट है। पर वहीं पे आप लोगों को ये भी बता दूं कि इंडिया को लॉन्ग रेंज के मेरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्टों का भी जरूरत है, लेकिन सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों के बेस पे जिन एयरक्राफ्टों को बनाने का बात कहा जा रहा है वो असल में मीडियम रेंज के मेरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट होगा। हालांकि आने वाले समय में इन एयरक्राफ्टों को और भी कई तरीके के एयरक्राफ्टों में कन्वर्ट किया जा सकता है, जिनमें एंटी सबमरीन वॉरफेयर एयरक्राफ्टों से शुरू करके छोटे आकार के एवैक्स, इवन सिग्नल इंटेलिजेंस मतलब रिकॉनेसेंस एयरक्राफ्ट भी शामिल हो सका है। पर दोस्तों, अगर इंडिया अपने मेरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्टों को निर्माण करने में सफल होता है तो आने वाले समय में मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के बेस पे या फिर कहे तो मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के इस्तेमाल से लॉन्ग रेंज के भी मेरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्टों को बनाया जा सकेगा, जो कि इंडियन नेवी और इंडियन कोस्ट गार्ड के कई तरीके के अन्य आवश्यकताओं को भी पूरा कर सकेगा। और दोस्तों, जो पी एट आई जैसे एयरक्राफ्टों को खरीदा जा रहा है, आने वाले समय में उस तरीके के एयरक्राफ्टों को भी और खरीदने का जरूरत नहीं पड़ेगा। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत की तरफ से ये जो ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों को लेकर अलग अलग तरीके के इनिशिएटिवों को लिया जा रहा है, इससे कैसे भारत और ताकतवर होगा? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।